हेलो गाईज, वेलकम टो अवर यूट्यूब चैनल, मॉम्स बेबी, गाईज, आज हम बात करने चाह रहे हैं, कि अगर आप अपने बच्चे को सेरलेक देती हैं, तो ऐसी कौन सी चार गलती हैं, जो आपको नहीं करनी हैं, तो गाईज, आप मेरा ये वीडियो शुरू से ला आते हैं, तो आपको वो इमेडियेटली खिलाना है, वीडियो टैन टू फिफ्टीन मिनट्स, यह नहीं है कि अगर आपका बेबी उस टाइम पे सेरलेक नहीं खा रहा है, और आप उसको आदी घंटी के लिए रख दें, एक घंटी के लिए रख दें या दो घंटी के लिए आप इसको आपने किसी और कंटेनर में नहीं निकाल के रखना है, जब जो यह सेरलेक के डब्बा है, इसके अंदर एक पैकट है, मैंने इसमें रबड भी लगा के रखा हूँ है, ताकि इसमें से जो हवा है वो नहीं निकले, तो आपको जब ऑपन करना है, ऐसे ही रबड सैलेले के जब्बे में डाल कर और उसके बाद भी आप क्या करें कि एक जो रबड है इस जब्बे की उपर भी लगा दें ताकि जो इसके अंदर हवा ना चाहें थर्ट पॉइंच यहां पर यह आ जाता है, कि आपको सैलेलेक पल भी डिपन नहीं रहना हैं आपको अपने बेबी को उसके साथ सब्ली मेंटरी फूर्स ऑफ़ी देते रहना यह जैसे फूर्ट्स देتم रहे हैं तो आप उसको Как दाल खिलायें जो भी आप उसको दे रहे है, supplementary fruits उसको देते रहे हैं, आपको यह नहीं है कि जब आपकी बेबी को बूट लगे और आप उसको सेरलिक दे दें, फोर्ट पॉइंट यहां पर यह आजाता है, guys, कि आपको सेरलिक को जो है, वो विदिना वन मन्त इस जब्बे को खतम करना यह नहीं है, कि आपका बेबी जो सेरलिक नहीं खार आप उसको धीरे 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 दो तिन मीने तक चलाते रहें, नहीं, आपको यह जो बॉक्स है, व सेकंड गल्ति कि आपको इसी बॉक्स में रखना है, तुसके कंटेनर में एक्स्ट्रा कि हम सोचते हैं कि कई बरी हमें जब बहर से कोई चीज आती है, जैसे कि हमको इपने घर के दाल लेकर आती है, तो हम उसको किसी और कंटेनर में निकाल देते हैं बट इसमें ऐसा नहीं करना है, इसको इसी के अंदर ही रखना है, एंट थर्ड गल्ति वही जो मैंने आपको भी बताई थी कि आपको जो यह सेरलिक है वो ज्यादा टाइम तक नहीं चलाना है, आपको लॉंग टाम तक इसको नहीं चलाना है, आपको वी देना वन मन्थ जोई, वो सेरलिक प्neesh कर करवा देना है उसके पर फॉर्थ गलती है कि आपको इसे पर डिपेंड नहीं रहना है तो गाइस आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कॉमेंट और शियर जुरूर करेगा ओके बबाई ठीक किया